उदयपुर में हाल ही में हुए चिंतन शिविर के बाद अब congress एक बार फिर से जनता से जुड़ने की कवायद में जुट गई है। इसको लेकर प्रदेश congress मुख्यालय में सोमवार से फिर मंत्री दरबार लगना शुरू हुआ। कैबिनेट मंत्री हेमाराम चौधरी और सालेह मोहम्मद ने PCC कार्यालय में सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक जनसुनवाई की। इस दौरान चिकित्सा विभाग के community health assistant workers, panchayat सहायक सहित कई संगठनों के पदाधिकारियों ने मंत्रियों को ज्ञापन सौंपे। वहीं प्रदेश भर से फरियादी भी अपनी शिकायतें लेकर मंत्री दरबार में पहुँचे। वन मंत्री हेमाराम चौधरी ने कहा कि जिन संगठनों ने ज्ञापन सौंपे हैं उनके बारे में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी अवगत करवाया जाएगा और उनकी मांगों के समाधान का प्रयास किया जाएगा। साथ ही अलग अलग विभागों की शिकायतें मिली, उन्हें भी संबंधित मंत्रियों के पास भेजा जाएगा। जनसुनवाई में कोविड हेल्थ असिस्टेंट महिला वर्कर्स की ओर से मंत्रियों को आत्महत्या करने की चेतावनी दी गई है। उन्होंने कहा कि सरकार जब तक उनकी समस्या का समाधान नहीं करेगी तब तक शहीद स्मारक पर धरना लगातार जारी रहेगा।